सवाल भी आपसे पूछना चाहता हूं, एक जुम्ला चलता था बीजेपी के खिलाफ, कि बीजेपी ऐसी वाशिंग मशीन है कि इधर से डालो उधर से निकालो सब साफ, आज मैं यही बोलता हूं, कि बाई जो समास सास्त्री हैं, जो बिहेवियर के एक्सपर्ट हैं, साइकोल करने के बाद, उनका तन भी एकदम से बदल गया, और मन भी बदल गया, पूरा आचरन बदल गया, इधर से गय और उधर से निकले, तो एक पूरा नजाने कौन सा नया मानों बनके वो निकल गये, और एकदम उनका बिहेवियर बदल गया, तो इस पे भी जड़ा समास सास् गंटे में क्या हेर फेर हो जाता है इतना तेज वाशिंग मशिंग तो भाई कहीं नहीं दिखा है कि पूरा तन और मन दोनों ही बदल दे तीसरी इंपोर्टेंट चीज जो आपने बोली कि प्रदान मंत्री जी चुप्पी क्यों साधे हुए है मैं आपको एक चीज बताना चा हुआ है कुछ लोगों को सांती पार्ट सुनाई नहीं देता है समझ में नहीं आता है वो बहरे हो जाते हैं तो उनके लिए दूसरा पार्ट होता है मुझे यह लगता है कि सरकार या उस दाइट पे बैठे हुए लोग उन पदों पे बैठे हुए लोग समविधान के के लिए कुछ गलत किया है कानून के हिसाब से वह एक्षन ले रहे हैं आपको एक तहावत एक्षन इस पीड़र देन वर्ड अब वह चीज चल रही है शांती पाथ तो बहुत हो गया शांती पाथ करें आप पूलिए तो मैं पूरा शांती पाथ जिन लोगों को नहीं समझ मे आया होगा मैं अभी फिर से रिपीद कर देता हूं यह जरूर करते रहे हैं देश के लिए शांती पाथ करने की सभी घुरे अनुक्त के लिए प्रतियों के लिए की रिच्फिवे यह शांती प्रिथिवे तक के लिए कि रिगे हैं किरें पिशले पाहत हजार शालों से काने खाले में जलिभा सरा नियोगा, रहा है उनके दूसरे पांट की जरूदत है ओर वो जो भी जिम्मेदार जोगी किसी भी देश ने वो करेंगी अर वो आठ प्रांस में हुआ था न शांती पार्ट एक दूसरा पार्ट हुआ था